Hello friends and very warm welcome to Chiki's Biology another video. In this video today we will discuss about biotechnology summer internships at IIT Guwahati और Indian Institute of Technology Guwahati Assam में है। और फ्रेंड्स यहाँ से मैंने भी अपना समर इंटर्नशिप किया है और आप कैसे यहाँ से समर इंटर्नशिप कर सकते हैं इस पे आज इन डिटेल बात करेंगे और मैं साथ साथ में अपना इंटर्नशिप का एक्सपीरियंस भी आपके साथ में शेयर करूंगा। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को प्रेस जरूर कर दें। फ्रेंड्स यहाँ का जो biosciences and bio engineering department है वो बहुत अच्छा है और biosciences and bio engineering department के सामने की ये मेरी फ़ोटो आप लोग देख सकते हैं। और फ्रेंड्स आप लोग बीएसबी के अलावा यहाँ पे सेंटर फॉर द एनवायरनमेंट से भी अपना ट्रेनिंग कर सकते हैं अगर आप एक बायोटेक्नोलॉजी स्टूडेंट हैं और अगर आप एनवायरमेंटल बायोटेक्नोलॉजी में इंटरेस्ट रखते हैं तो ये आपके लिए बेस्ट रहेगा। और अगर आपने अपना अंडर ग्रेजुएट कोई कोर्स किया है या पीजी किया है या फिर आप एक रिसर्च स्कॉलर हैं तो आप एलिजिबल हैं यहाँ पे अपना इंटर्नशिप करने के लिए। कौन कौन से एरियाज़ में आप यहाँ पे अपना इंटर्नशिप कर सकते हैं वो आपको इस स्क्रीनशॉट में दिख रहा होगा। और जब आप गुवाहाटी जाएं तो फ्रेंड्स कामाख्या टेम्पल में ज़रूर जाएं और आईआईटी गुवाहाटी का जो कामाख्या टेम्पल है वो बहुत फेमस है। फ्रेंड्स जो आप लोगों का ड्यूरेशन होगा इस इंटर्नशिप का वो मई टू जुलाई होगा और ये समर में आप इंटर्नशिप करेंगे क्योंकि ये समर इंटर्नशिप है और मैक्सिमम टेन वीक्स का ये एक ड्यूरेशन यहाँ पे होगा। और फ्रेंड्स इस ड्यूरेशन के दौरान जो है जब आप वहाँ पे अपना समर इंटर्नशिप करेंगे तो बहुत सारे फॉरेनर स्टूडेंट्स भी आप लोगों को वहाँ पे मिल जाते हैं। जैसे मैं यहाँ पे एक फॉरेनर स्टूडेंट के साथ में बैठा हूँ। और फ्रेंड्स आप लोग जो हैं अगर आईआईटी गुवाहाटी गए हैं तो वहाँ पे आप गुवाहाटी बायोटेक पार्क ज़रूर देखें जो कैंपस के अंदर ही है। तो फ्रेंड्स ये आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं इस इमेज में। और 2016 में मैं अपने पांच बैचमेट्स के साथ में सॉरी यहाँ पे गया था और ये आईआईटी गुवाहाटी का मेन गेट का फ़ोटो है। तो फ्रेंड्स ये भी आप लोग देख सकते हैं। उसके बाद जो है एप्लीकेशन के बारे में बात करते हैं। एप्लीकेशन जो आप लोग करते हैं वो ऑनलाइन करते हैं बीएसबी डिपार्टमेंट पे जाके जब आप आईआईटी गुवाहाटी का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन करेंगे। और फ्रेंड्स यहाँ पे ऑनलाइन एप्लीकेशन करने से पहले आपको कांटेक्ट करना पड़ेगा फैकल्टी से, जिस भी फैकल्टी में आप अपना इंटरेस्ट रखते हैं या जो भी फैकल्टी आपके रिसर्च इंटरेस्ट से रिलेटेड है। इसका पता आपको बीएसबी डिपार्टमेंट के जो पोर्टल है, जब आप लोग आईआईटी गुवाहाटी के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाएंगे तो जब आप वहाँ पे डिपार्टमेंट्स में जाएंगे तो वहाँ पे पता चल जाएगा। तो बिफोर ऑनलाइन एप्लीकेशन आप उस फैकल्टी को पर्सनल मेल करें और अपना सीवी सेंड करें और उससे परमिशन लें, तब फिर आप जो है ऑनलाइन एप्लीकेशन वहाँ पे करें। और आप जब कैंपस जाएंगे तो ऑफलाइन भी आप लोगों को एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना पड़ेगा। और फ्रेंड्स, ऑनलाइन जब आप एप्लीकेशन करेंगे उससे पहले जब मेल लिखेंगे, पर्सनल मेल लिखेंगे आईआईटी की फैकल्टी को, तो फ्रेंड्स आप सेलेक्टेड हुए हैं या सेलेक्टेड नहीं हुए हैं इसका पता आपको तभी चल जाएगा। और वहाँ पे बहुत सारे पीएचडी स्कॉलर्स होते हैं, उनकी भी आपको हेल्प मिलती है। जैसे मैं यहाँ पे अपने एक सीनियर के साथ में हूँ और ये मुझे रेलवे स्टेशन पे भी लेने आए थे, इन्हीं के अंडर में हमने अपना इंटर्नशिप वहाँ पे किया था और हॉस्टल फैसिलिटी आपको वहाँ पे मिल जाती है। So thank you friends, thank you for watching and do subscribe the channel for upcoming videos and latest updates. Thank you friends.